प्रमुख नेता है यह आवाज नोगरे पली है गेला काई दूसरा मिलेला मातोश्री तालेले आहे और एक गोश्ट नक्की कि नातज अपने साथी शिवसेन आणि मातोश्री प्रसिद्धा है काई लोका केवड राजकारन करता है और आमी मात्र राजकारना चापलिक्रे जाउन नातज अपतस्तो अरविंजी आप आए हो मैं यही कहना था कि पिछले कुछ दिरों में आप लगाता दूसरी बार आए हो हम तो रिष्टा मानने और रिष्टे समालने वाज रोग है ठीक है राजदेटी अपनी और अपनी जगह पर है स्वाबाविक है आने वाला वर्ष्य निवर्णुक का इलेक्शन का या चुनाव का वर्ष्य है कि इस बार अगर ट्रेन चुट गई तो हमारे देश से प्रजा तंत्र गायब हो जाएगा और प्रजा तंत्र को कायम बचाने के लिए मैं सिर्फ विपक्षे ये शब्द जो है वो थोड़ा सा बोलमान शब्द है विपक्षे मतलब किसका विपक्षे किसका विरोधी हम तो सारे देश प्रेमी हैं और देश से जो प्रजातंत्र हटाना चाहते हैं वो प्रजातंत्र के लिए और देश के लिए मैं मानता हूं आसे उनको विपक्ष जया है विरोधी बोलना चाहिए लोगतंत्र विरोधी लोगों का मुकाबला करने के लिए और देश को बचाने के लिए हम एक साथ आये हैं सवीदान को बचाने के लिए आये हैं और जैसे अभी अभी आपने देखाऊगा फिछले कुछ दिनों में सर्वोच नहीं ने दो निकाल दिये हैं एक तो शिवसेना के बारे में हैं और दुसरा दिल्ली के बारे में दिल्ली के विशे में प्रजा तंत्र में सबसे जात्राव जो भी लोग प्रच्छी निरियों के उनका होना चाहिए और आप आप मतलब अर्विन भी अर्विन जी भी है और कि लेकिन उनके बारे में जो सर्वोच चनायले ने एक फैसला दिया है वो एक प्रजा तंत्रे के लिए अवजच्च था लेकिन उसके खिलाफ केंद्रा सरकार ने कि अध्यादेश लाया तो यह यह कौन सा जनितनत्र है यह तो लोगों ने चुले हुए प्रतिनी दी है अपने लोग है अपना प्रतिनी दी उन्होंने चुना है तो उनको कुछ अधिकार होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए तो फिर शायद ऐसे भी दिन आए जाएंगे कि र सबसे पहले मैं आप सब लोगों को शुक्रियादा करता हूँ आज यहांने के लिए मैं उद्धव जी का उनके पूरे परिवार का और उनकी पार्टी का अपनी तरफ से अपनी पार्टी के तरफ से और हमारी पूरी टीम की तरफ से हम जो लोग आए हैं सबकी तरफ से तहे दिल से शुक्रियादा करता हूँ इतना, उन्होंने अब हमें अपने परिवार का हिस्सा बना लिया है, तो जैसा उन्होंने कहा, मैं भी उन्हें कहना चाहता हूं कि हम भी रिष्टा निभाने वालों में हैं, आपके साथ रिष्टा बनाया है, तो पूरी जिंदगी आपके साथ रिष्टा निभाएंगे, दो ऐसे ही दिल्ली में हमारी सरकार बनी 2015 में हमारी सरकार बनते ही मोधी सरकार ने हमारी सारी शक्तियां चीन ली एक छोटा सा नोटिफिकेशन पारित करके फरवरी 2015 में सरकार बनी और मई के अंदर तीन महीने में नोटिफिकेशन जारी करके हमारी सारी शक्तियां चीन ली आठ स लड़ाई लड़ने के बाद सुप्रींग कोट ने हमारे पक्ष में फैसला दिया जिस दिन फैसला आया आच साल के लड़ाई के बाद उसके आठ दिन के अंदर केंदर सरकार ने अध्यादेश जारी करके वो सारी शक्तियां वापस चीन ली तो जंतंत्र के अंदर जंता की चलनी चाहिए कि गवर्नर की चलनी चाहिए जंता की चलनी चाहिए कि केंदर की चलनी चाहिए जनतांत्र में तो चुनी हुई सरकार के पास पावर होनी चाहिए ताकि जनता के जो जनता मांगे वो काम कर सके जनता के प्रती जवाब दे तो चुनी हुई सरकार होती है लेकिन उने सारी शक्ति चलिए इसका मतलब ये साफ शाफ ये लोग ये बोल रहे हैं कि हम सुप्रीम कोट को नहीं मांगते पिछले जिस तरह का इनका रवएया इन लोगों का हमने पिछले कुछ महीनों में ये भी देखा कैसे इन लोगों ने, इनके मंतरियों ने, इनके नेताओं ने Supreme Court के दूसरे जजों को किस तरह से ये लोग गाली देते हैं, गंदी-गंदी गालियां देते हैं जिस तरह से इनके लोग जजों के खिलाफ और Judiciary के खिलाफ सोशल मीडिया पर campaign चलाते हैं इनके लोग judges को retired judges को anti-national बोलते हैं तो इनका judiciary पर इनका कोई वो नहीं है अब इन्होंने एक message दे दिया कि Supreme Court जो मरजी फैसला दे हम नहीं मानते हम ordinance लाके Supreme Court के फैसले पलट देंगे ऐसे हमारा जैसे चलेगा ऐसे तो हमारा देश नहीं चल सकता और ये जनतंतर Supreme Court को भी नहीं मानते और ये जनतंतर को भी नहीं मानते शिवसेना तो सबसे जादा भूगी है किस तरह से भारी बहुमत से चुनी हुई जनता द्वारा चुनी सरकार को इन्होंने गलत तरीके से तो या तो वो MLA खरीद के उसकी सरकार गिरा देंगे या MLA, CBI और Eड का डर दिखा के मले तोड के उनकी सरकार गिरा देंगे और या फिर ordinals लाके उनकी सारी शक्तियां चेहीन लेंगे दिल्ली में यही हुआ इन्हों ने operation lotus किया दो-तीन बार operation lotus किया हमारे MLA खरीदने की तोड़ने की कोशिश की हमारा एक भी MLA नहीं भी का जब इन्होंने देखा कि इनकी सरकार टूट नहीं रही इनकी सरकार गिर नहीं रही तो अभी ordinance लाके इन लोगों ने हमारी सारी शक्ति जा सकता जो इतने एहंकार और इतने स्वार्थ के अंदर जीता है वो फिर देश के बारे में नहीं जाता है तो फिर कुछ नहीं बचता है तो मैं बहुत-बहुत शुक्रियादा करता हूँ शेफ सेना का उद्धव जी का कि उन्होंने दिल्ली के लोगों का आज साथ दिया य लड़ाई पूरे देश के अंदर समविधान की है जनतंतर की है फेडरलिजम की है जिस तरह से सारी देश के अंदर सरकारों को परिशान किया जा रहा है सी बिया और एडी का डर दिखाके सरकारें तोड़ी जा रही है गवर्नर के जरीए आपको जानके ताज्यूब होगा पंजाब के अंदर इस बार बजट सेशन नहीं बुलाने दिया गवर्नर ने गवर्नर ने का बजट सेशन नहीं होगा आप सोच सकते हैं बजट सेशन की अनुमती नहीं दी गवर्नर ने इनको सुप्रीम कोड जाना पड़ेगा पड़ा सुप्रीम कोड से आदेश लेके आ इसको हम सबको मिलके लड़ना होगा ये केवल दिल्ली के लड़ाई नहीं है और शेव सेना ने हमें प्रॉमिस किया है कि जब ये संसद में बिल आएगा तो संसद में इसके खिलाफ दिल्ली वालों का समर्थन करेंगे दिल्ली के लोगों के तरफ से मैं बहुत-बहुत शुक कार दुबारा नहीं आ रहे हैं मैं बहुत-बहुत-बहुत-बहुत धन्नेबाद वुटव जी का उनके सारे एंपिस लोगसलो और राजेसाहवा के मेरे साथी भी रहें अर्विन जी, संजे, काओ जी और मिपार्टी के प्रधान अर्विन के जिवाल जी और उदुद जी पहले भी हम मातुश्री में आये थे और यहां के हमें घरजसा महौल मिलता है, तो इसके लिए मैं बहुत धन्यवाल करता हूं, उतना मान सम्मान करते हैं, जैसा के उदुद जी ने और अर्विन जी ने बोला, लोगतंतर खत्रे में है और भारी खत्रे में है, कैसे सेलेक्टर, तो LG कौन बनाता है, LG की कभी LG ने कुई जनता से कुई, जा गौर्णर ने किसी जनता से कुई mandate लिया, नहीं लिया, अपनी मर्जी का गौर्णर लगा दिया, तंग करो, क्यों नहीं हुई सरकार को, अगर सरकार इनकी नहीं बनी, हमें भी बजट सेशन के लिए सुप्रीम कोट आना पड़ा, हमारे तो गौर्णर साब इस बात से भी मुकर गए थे, बजट सेशन में के मैं माई गौर्णर नहीं कहूँगा, तो हम ने कहा जी माई गौर्णर क्यों नहीं कहूँगा आप, आपकी गौर्णर आपके समवन किया आपने, तो भाशन जो लि वो बीजेपी के हेडवफिस बन गए है, जो गौर्णर है वो स्टार कंपेंणर बन गया है, ये लोग तांतर नहीं है, गुलदस्ते में एक ही तरह के फूल नहीं हो सकते, भारत एक गुलदस्ता है, हर फूल का अपना अपना रंग है, हर फूल की अपनी खुश्बू है, तो एक माला की तरह भारत है हर माला का मन का जो है अलगलग रंग का है लेकिन यह चाहते हां हमारे ही कि हमारे ही हो सब कुछ हमícios राज करें जैसा ऐब जीत के नहीं आते election से नहीं आते तो भाई-election से आるे लो खुण कि आ अगर बाइलेक्षर से न आए तो खरीद लेते हैं तो देश के लिए, लोकतं सर्ज जो रहे हैं, जैसा कि अदूर जी ने कहा कि विपक्ष नहीं हैं, हम तो देश को प्यार करने वाले लोग हैं, असल में असली जो विरोधियां हैं, देश के वो 한े जो देश क को चला रहे हैं जो लोगतंतर की हत्या कर रहे हैं जो हर रोज धजियां उड़ा रहे हैं लोगतंतर की तो दिल्ली की उसके बाद आपको सुनके ताजब होगा 2015 में शक्तियां शीन ली तब 67 सीट आई थी 70-20 शक्तियां ना होने के बावजुद भी अविंजी ने काम किये हांसलों से होती है वो पंखों से नहीं होती है तो शक्तियां शीनने के बाद भी काम किये 2020 में दोबारा शक्तिरी लोगों ने 63 शीट से अब इनको यही दिखकता है कि हम लोग अब M.C.D. भी हार गए अब इनको यह लगता है कि हम धीरे-धीरे देश में हारना शुरू कर चुके हैं तो अभी देश को बचाना है अगर सभी को कठे होना पड़ेगा हां कुछ बिचारिक मत्विद होंगे कई पार्टियों के देश में लेकिन देश बचाने के लिए हमें कठा होना पड़ेगा अगर देश ही ना बचा तो फिर पार्टियां क्या करेंगे पार्टि एक फर्दानमंत्री जी बिलकुल आने वाले दिनों में नरेंदर पूति ने वाले हैं यह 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 कहेंगे 35 साल के मई हूं तो यह उन रहों पर चल रहे हैं तो यह बहुत खतरनाक है देश का लोगतनत्र जो है देश के शहीदों ने अपना खून का कत्रा कत्रा हमारे पुर्खों ने कत्रा कत्रा खून का बहा के ये देश हमको लेके दिया था ये किसी के बाप की जवीर नहीं है कि ये देश के मालिक बनके बैठ गए इनकी कोई करवानी देश के उजार करवाने में कोई योगदा नहीं है लेकि इसे जो जुडिश्री को तंग किया जा रहा है तो हम उद्व जी के पास इसलिए आये हैं कि क्योंकि ये भी पीड़त हैं उस जो पुल हाडी लेके बैठे हैं ये दिल्ली में वो सब पे चलती है तो इसके लिए हम सब को कठा होके देश को बचाने वाली पीडिया हमसे सवाल पूछेंगी जब लोगतंतर खत्म हो रहा था तो आप क्या कर रहे थे कब से कम हम जवाब देने के लाइक रहेंगे के हम कोशिश कर रहे थे हमके बाद इनके गुरुद कठे हो रहे थे हम लोगों को 140 को ये बात मीडिया के जरी अपने अपने भाशा में समझा रहे थे तो मैं इनका बहुत अभार भी प्रत करता हूं कि हमें मां समान दिया और इनको पंजाब आने का लुका भी देता हूं आए तरवार साल आए बहुत शांती स्कून वाली जगा है और हम लोग मिल के सब देश को क्योंकि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिये कौम को कभीलों में मत बांटिये एक बहता दरिया है मेरा भारत देश इसको नदियों और जीलों में मत बांटिये